यूपी सरकार की सकती के बाद भी धाई लाख करीब करमचारी जो हैं उन्होंने अपनी संपत्ती का ब्योरा नहीं दिया ऐसे करमचारियों का अगस का जो वेतन है उसे रोक दिया गया हरा कि 16 गंटे बाद मंगलवार को ही आनि कि आज इस आदेश को वापस कुछी दिर पहले लिया गया योगी सरकार ने करमचारियों का एक महिने का वेतन जो रोका उसके लिए एक महिने का और वक्त दिया गया है और कहा गया है कि आखरी तारिक 30 सितंबर है 30 सितंबर तक ये बताना होगा कि किसके पास कितनी संपत्ती है उत्तर प्रदेश में अपनी संपत्ती का व ज़्यादा करमचारियों ने माना संपधा पोटल पर अपनी संपत्ति का विवरण नहीं दिया अब सरकार ने सक्त अक्षिन लेते हुए इन सभी करमचारियों का अगस्त महीने का वेतन रोग दिया था लेकिन अब इस पैसले को वापस ले लिया गया है और 30 सितंबर तक वक् चल संपत्ति के बारे में पोटल पर जानकारी साजह करने के आदिश दिये थे बावजूद इसके अभी तक काफी संख्या में राज्य करंचारियों ने अपनी संपत्ति का विवरण नहीं दिया मिली जánकारी के मुताبिक अब ही तक सिर्फ 71 पीसदी कर्मिएं ने ही अपनी संपत्ती के बारे में जानकारी दी है ऐसे में करीब 29 फीसिदी करमचारियों को अगस्त महिने का वेता नहीं जारी किया जाने की बात सामने आई थी लेकिन अब इस फैसले को वापस ले दिया गया है सभी करमचारी जो है सरकारी करमचारी उनकी स्तंक्यागी बात करे तो 8 लाग से भी जादा है मुख्य सचीब के स्तक्त आदेश के बावजूद इनमें से 6 लाग से जादा नहीं पोर्टल पर अपने संपत्ती के बारे में जानकारी साजह की थी मुख्य सचीब की ओर से जारी किये गए आदेश में कहा गया था कि प्रदेश के राज्य करमचारियों को भी IAS और PCS अफसरों की तर्ज पर अपनी संपत्ती का ब्योरा ओनलाइन दर्ज कराना होगा विभिन निगम और स्वायत शासी संस्थाओं में कारेरत करमचारियों के अलावा सिक्षकों के लिए भी ये आदेश जारी किया गया था सरकार के सक्त निर्देश के बावजूत काफी संख्या में करमचारी अपनी संपत्ती का ब्योरा देने में धिलाई बरत रहे थे और इसी कारण राज्य सरकार ने सक्त कदम उठाते हुए इन सभी करमचारियों का अगस्त महीने का जो वेतन है उसे रोक दिया था संपत्ति का विवरण वाले राज्य करमचारियों से शासन काफी नाराज है जिरों ने नहीं दिया और वेतन रोकने के अलावा उनके खिलाब दूसरी कारवाय की भी बात आ रही थी जानकार सूत्रों का ये कहना है कि अभी तक संपत्ती का विवरन न देने वालों में सिक्षा विभाग से जुड़े करमचारी बहुत ज़ादा आगे संपत्ति का व्योरा देने वालों में सबसे ज़्यादा करमचारी टेक्स्टाइल, सैनिक कल्यान, उजा, खेल क्रिशी और महिला कल्यान विभाग से जुड़े हुए है बेसिक सिक्षा, उचे सिक्षा, चिकित्सा, स्वास्त और जोगिक पिकास और राज्यस्ट विभाग से जुड़े सबसे ज़्यादा करमचारी ने अभी तक अपनी संपत्ति का व्योवरन नहीं दिया है मुक्य सचीब मनुच कुमार सिंग ने 17 अगस को इस बात का आदेश चारी किया था उस समय एक लाग से भी जादा राज्य करमचारी ने ही अपनी संपत्ति का व्योरा दिया था अब संपत्ति की जानकारी देने वाले राज्य करमचारी की संख्या बढ़कर 71 फीसदी हो गई है मगर अभी भी करीब 39 फीसदी राज्य के जो करमचारी है उन्होंने संपत्ति के बारे में जानकारी ऑनलाइन नहीं दी है सरकार कर ये कहना है कि सभी राज्यकर्मियों को अपनी संपत्ती का व्योरा देना चाहिए इसमें उन्हें किसी भी प्रकार की छूट नहीं मिलेगी संपत्ती का व्योरा देने के बाद ही इन्हें आगे वितन जारी किया जाएगा नियुक्ति विभाग से और समय देने का अनुरोध इस बीच डीजीपी मुख्याले ने नियुक्ति विभाग को पत्र लिख कर संपत्ती का ब्योरा देने के लिए कुछ और समय देने का अनुरोध किया पत्र में कहा गया कि त्योहारों और पुलिस भर्ती परिक्षा के कारण काफी संख्या में पुलिस कर्मी अभी तक अपनी संपत्ती का जो विवरण है वो नहीं दे सके हैं डीजेपी मुख्याले के इस अनुरोध के बाद संपत्ती जानकारी देने की तिथी आगे बढ़ाई जाने की जो संभावना जताई जा रही थी अब वो हकीकत में साबित हुई है और यूपी सरकार की तरफ से 30 सितंबर तक का वक्त दिया गया है जहां सरकारी कर्मचारी अप अपने संपत्ती की जानकारी पोटल पर देनी ही होगी